Assalamu alaikum students, I hope you will be fine with great and good health. I'm your science teacher Miss Amina Mehmood, 7 class. Today uh, our topic is formation of ions. मैंने थोड़ा सा पहले डिस्कस किया आपके पास आपसे फॉर्मेशन ऑफ आयंस में कैटायंस और एनायन हाफ अलग अलग करके, ठीक है, अलग अलग वीडियोस में। अब थोड़ा सा एक्सप्लेन करना है आयनिक बॉन्ड के लिहाज से कि आयनिक बॉन्ड कैसे बनता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो है वो आपको फॉर्मेशन ऑफ कैटायन और एनायन, फॉर्मेशन ऑफ आयंस में कैटायंस का तो आपको पता है, ठीक है। आ, ये देखें, ये हमने जो है वो डिस्कस करना है अभी। Losing electron, formation of cation में असल में क्या होता है, इलेक्ट्रॉन लूज होता है from one atom, when one atom electron lose one electron from air, one or more electron from outermost shell और वैलेंस शेल, then जो है वो कैटायन is formed. तो Losing इलेक्ट्रॉन है, the sodium atom has just one electron in their outermost shell. By losing this electron it can obtain, by losing their, वो अपना एक इलेक्ट्रॉन लूज कर देगा, then they then it can obtain a full outer shell, जिसका मैंने आपको पहले भी हर तरह से बताया है, थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देती हूँ। This result in the formation of sodium ion. इसमें जो है वो सोडियम आयन की uh, जो है वो फॉर्मेशन होती है, पहले भी मैंने आपको बताया। तो ये क्या है, सोडियम एटम है और जब एक इलेक्ट्रॉन इसके पास चला जाएगा, इसको उसने डॉट से जो है वो शो किया हुआ इलेक्ट्रॉन क्लोरीन के इलेक्ट्रॉन्स को और इसके इलेक्ट्रॉन्स को उसने जो है वो शो किया हुआ है क्रॉस से। सोडियम के जो है वो इलेक्ट्रॉन को उसने क्रॉस से शो किए हुए, क्लोरीन के इलेक्ट्रॉन्स को उसने डॉट से शो किया। एक इलेक्ट्रॉन सोडियम एटम के पास एक इलेक्ट्रॉन एक्स्ट्रा है तो वो एक इलेक्ट्रॉन जो है वो इसको दे देगा और अपना वैलेंस शेल कंप्लीट कर लेगा एट इलेक्ट्रॉन पर। अब ये वाला एक, एक इलेक्ट्रॉन इधर जाएगा तो इस पर जो है वो क्लोरीन के पास सेवनटीन इलेक्ट्रॉन होते हैं, इसके आउटर मोस्ट शेल में सेवन इलेक्ट्रॉन है, इसको एक की ज़रूरत है तो ये एक इलेक्ट्रॉन जो है वो सोडियम से ले लेगा। इस तरह क्लोरीन पॉजिटिव वन बन जाएगा, ठीक है, और सोडियम जो है वो पॉजिटिव वन बन जाएगा, क्लोरीन सॉरी माइनस वन बन जाएगा, नेगेटिव वन बन जाएगा, ठीक है। तो इस तरह सोडियम क्लोराइड का जो है वो ये सोडियम क्लोराइड बन जाएगा, ठीक है। This is in the formation of sodium ion, ठीक है। From this diagram we can see that the sodium atom has eleven proton but only ten electrons, ठीक है। इसके पास टेन इलेक्ट्रॉन्स दे रह गए, लास्ट मैंने आपको ये बता दिया हुआ है। It has a positive charge, इस पर पॉजिटिव चार्ज होगा, इसको हम कहते हैं पॉजिटिव आयन और केटाइन बोलते हैं, ठीक है। तो ये एक आयनिक बॉन्ड है। नेक्स्ट में एनाइन मैंने आपको समझाया था कि एनाइन क्या होता है, ठीक है। जब एक electron when an, when an atom gives gains one or more electrons, ठीक है, तो एनाइन बनता है और उस पर नेगेटिव चार्ज होता है। अब इसमें गेनिंग इलेक्ट्रॉन होती है। गेनिंग इलेक्ट्रॉन कैसे होती है, इसकी एग्जांपल उसने बताई हुई है कि एक क्लोरीन एटम है, उसके सेवन इलेक्ट्रॉन है, उसके आउटर मोस्ट शेल में वो एक्सेप्ट करेगा एक इलेक्ट्रॉन को from another such as sodium, it can obtain outer full outer shell. इसको हम कहते हैं क्या, फॉर्मेशन ऑफ क्लोराइड आयंस है। अब सोडियम के पास एक इलेक्ट्रॉन जो है वो इस एक इलेक्ट्रॉन से सोडियम से ले लेगा और अपने क्लोरीन माइनस वन यानी कि क्लोरीन जो है वो पूरे हो जाएंगे उसके वैलेंस शेल, ठीक है, वैलेंस शेल में इलेक्ट्रॉन पूरे हो जाएंगे। इस तरह ये गेनिंग इलेक्ट्रॉन है। तो क्लोरीन क्या करता है, इलेक्ट्रॉन को गेन करता है, एक इलेक्ट्रॉन को गेन करके वो उसके आउटर मोस्ट शेल में एट इलेक्ट्रॉन हो जाते हैं जो कि सोडियम से वो गेन करता है, ठीक है। और सोडियम के भी आउटर मोस्ट शेल में एट इलेक्ट्रॉन हो जाते हैं, ठीक है, और इसके भी आउटर मोस्ट शेल में एट इलेक्ट्रॉन हो जाते हैं, एकदम दोनों के वैलेंस शेल में एट एट इलेक्ट्रॉन्स हो जाते हैं। तो इस तरह ये स्टेबल हो जाते हैं, इनके इनके दरमियान में जो है वो बॉन्डिंग बन जाती है। इस बॉन्डिंग को हम जो है वो क्या कहते हैं, ionic bonding. From this diagram we can see the chloride ion has 17 proton और 18 electron, so it has a charge, इस पर माइनस वन चार्ज आता है क्योंकि इसने एक इलेक्ट्रॉन को गेन कर लिया, इस तरह ये नेगेटिव और एनायन बनेगा, ठीक है। नेक्स्ट में ये मैंने आपको पहले ही बताया कि अब ये टेबल है कि अब ये देखें एक डेफिनेशन है, a bond formed between oppositely charged ions is called in a chemical compound, इसको हम कहते हैं आयनिक बॉन्ड। ये एग्जांपल मैंने आपको पहले बताई हुई है मैग्नीशियम क्लोराइड की, तो ये क्या है, जो है वो आयनिक बॉन्ड है, ठीक है। ये देखें जिसमें हमने केटाइन पढ़ा तो हमने उसमें पढ़ा कि ये Losing इलेक्ट्रॉन है, ठीक है, इलेक्ट्रॉन को लूज़ करके बनता है। एनायन पढ़ा तो गेनिंग इलेक्ट्रॉनिक इलेक्ट्रॉन को गेन करके बनता है, ठीक है। सोडियम क्लोराइड का हमने अलग अलग स्ट्रक्चर पढ़ा और उसकी बॉन्डिंग पढ़ी कि आयनिक बॉन्ड इसमें बनता है। एंड सोडियम अपना एक इलेक्ट्रॉन कंप्लीट ट्रांसफ़र करता है क्लोरीन के एटम को, क्लोरीन के इलेक्ट्रॉन भी पूरे हो जाते हैं वैलेंस शेल में आठ, और सोडियम के भी इस तरह जो है वो सोडियम क्लोराइड बनता है और ये आयनिक बॉन्डिंग है, ठीक है। बच्चों अगर आपको कुछ समझ नहीं आए तो आप मुझसे पूछ सकते हो, वन बाय वन मैंने आपको ये समझाया है, ठीक है। Thank you, अल्लाह हाफिज़।